जा रही है। नमस्कार जी सभी को, स्वागत और अभिनंदन है आप सभी का इस प्यारे से परिवार MD Classes में। तो कैसे हैं आप सभी लोग, बताइएगा एक बार। सर MD Classes के यूट्यूब पर कंप्यूटर की क्लास होगी यार आयुष दधीची जी, वो भी स्टार्ट हो जाएगी। विनय भैया जी, बाहुबली जी, क्या हाल चाल है आपके? सब लोग आ गए ना? पिंकी वर्मा जी, अमन नागले साहब जी, आयुष दधीच जी, सुमा शुनराम मुर्मू साहब जी, क्या बात है, मुर्मू जी आ गए हैं। अमन जी है, जितेंद्र पोरसा जी हैं, स्वागत है और सभी का अभिनंदन है। एक बार सभी लोग क्लास को शेयर कर देंगे और बता देंगे आपकी क्लास स्टार्ट हो चुकी है। आज भी बड़े प्यारे प्यारे क्वेश्चंस के साथ मैं क्लास स्टार्ट कर रहा हूं। जितने लोग भी सीआरपीएफ ट्रेड्समैन में जुड़ना चाहते हैं सभी लोग जुड़ सकते हैं, मात्र दो सौ उनचास रुपए में है। ट्रेड्समैन, बीएसएफ ट्रेड्समैन या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपकी वैलिडिटी एक साल तक की है, याद रखिएगा, 249 का है मात्र, ठीक है ना। चलिए आ जाओ जी, चलते हैं। एक मिनट का समय दे दीजिएगा, ये थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है, देखते मैं भी चल जाए। चलो जी, गड़बड़ कर गया, एक मिनट का समय दीजिएगा, आज कुछ गड़बड़ कर रहा है, इसको थोड़ा सा सही कर देता हूं मैं। हाँ, एक मिनट का सही दीजिएगा समय, ये इसको कर दिया इंपोर्ट, बस एक मिनट का समय दीजिएगा। हाँ बंद हो रहा है, चलो अभी देखते हैं, थोड़ा वेट करना पड़ता है फिर सही हो जाएगा। चलिए जी आ जाइए, स्टार्ट करें फिर, आ जाओ, चलते हैं सीधा क्लास की ओर। 21वीं क्लास हो गई है हमारी आज की। आज का पहला क्वेश्चन सभी के लिए, क्वेश्चन थोड़ा सा तगड़ा है, ध्यान से पढ़िएगा सर। अरे कंप्यूटर की क्लास हो जाएगी आयुष जी, पहले हिंदी पढ़ लो। निम्नलिखित शब्दों और वाक्यों वाक्य खंडों को सही क्रम में स्थापित कीजिए और बताइए आंसर क्या होगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिएगा, क्वेश्चन ये कह रहा है कि ग्राम स्वरोजगार योजना की कहा कि वे मुख्यमंत्री ने घोषणा करेगी। अर्थ यहां कह रहा है ये वाला जो है ना ये सरासर गलत दिया हुआ है, इस ये सीक्वेंस से नहीं है। आपको क्या करना है, पदक्रम के आधार पे इसको सेट करना है। तो पदक्रम में क्या होगा भैया, सबसे पहले कर्ता आएगा। अब यहां पे कर्ता कौन है, बोलेंगे सर जो घोषणा कर रहा है। घोषणा कौन करेगा, बोलेंगे सर मुख्यमंत्री। तो मतलब पहले पे कौन आएगा, बोलेंगे सर पहला मुख्यमंत्री क्या है, कहेंगे सर यहां पे कर्ता है। और पहले नंबर पे क्या आएगा, बोलेंगे सर पहले नंबर पे आपका मुख्यमंत्री आएंगे। तो देखो पहले नंबर पे मुख्यमंत्री क्या है, बोलेंगे सर एक ये कट गया, एक ये कट गया, बचा दो। अब क्या कहेंगे, कहेंगे सर मुख्यमंत्री ने कहा है कि, क्या बोलेंगे, मुख्यमंत्री ने कहा। अब फिर क्या आएगा, बोलेंगे सर क्रिया आएगी। इसके बाद क्या बोलेंगे, मुख्यमंत्री ने कहा। तो ने विभक्ति है तो मुख्यमंत्री के साथ लगेगी ने विभक्ति, इसमें भी इसमें भी। अच्छा जी, उसके बाद कह रहे कहा भी आएगा, कहा यहां भी, कहा यहां भी, कहा के बाद की आएगा, ये वाला की। तो की कौन सा, बोलेंगे सर ये वाला हो जाएगा आपका, अर्थात डी वाला आंसर सही होगा। इस तरह से करिएगा, बाकी हमको पढ़ने की आवश्यकता है ही नहीं। क्या बोलेंगे, मुख्यमंत्री ने कहा कि वे स्वरोजगार योजना की घोषणा करेंगी, तो मुख्यमंत्री वहां की फीमेल थी इसलिए करेंगी हो जाएगा। ओके, बहुत बढ़िया। चलिए जी अगले पे आ जाओ। कह रहे निम्नलिखित वाक्यों में से किस विकल्प में वाक्य शुद्ध है बताइएगा, किस विकल्प में वाक्य शुद्ध है, ये भी वाला बता दो, उसके बाद फिर आपके मजेदार क्वेश्चन है। कह रहा बैकलाइट है जो विद्युत रोधी एक अन्य प्रकार की प्लास्टिक होती है। समालोचक के रूप में द्विवेदी जी ने किसी नूतन शैली की उद्भावना हाँ, उद्भावना की नहीं की। आदर्शवाद के अनेक युग का इतिहास आग्रह के कारण उपदेशात्मक हो गया है। चरित्र गठन को प्रस्तुत किए गए मनोरंजन मात्र के लिए साहित्य से भी हानि नहीं पहुंचनी चाहिए। अब ये थोड़ा सा टिपिकल लग रहा होगा आपको, किसको किसको लग रहा है जरा बताइएगा। कहेंगे शुद्ध वाक्य पूछ रहा है। अब देखो शुद्ध वाक्य क्या कह रहा है, बैकेलाइट है, तो पहले ही आप जान गए सर ये गलत होगा, हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। बोले सर विद्युत रोगी एक अन्य प्रकार की प्लास्टिक, बैकेलाइट विद्युत रोगी एक अन्य प्रकार की प्लास्टिक होती है, ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है ना, है यहां पे नहीं आएगा। अच्छा जी है सबसे लास्ट में आएगा। आगे बढ़ते हैं, इसको भी हटा दो। कह रहा समालोचक के रूप में द्विवेदी जी ने किसी नूतन शैली की उद्भावना नहीं की, ये वाला वाक्य क्या लग रहा है बोलेंगे सर बिल्कुल सही लग रहा है, तो ये बी वाला आंसर सही हो जाएगा। ये थोड़ा सा टिपिकल है आप लोगों के लिए। आदर्शवाद के उनके युग का साहित्य आग्रह के कारण उपदेशात्मक हो गया है। क्या बोलेंगे, आदर्शवाद के युग का, पहले आदर्शवाद आएगा फिर बोलेंगे सर आदर्शवाद के, यहां पे क्या आ जाएगा के युग का साहित्य, आदर्शवाद के युग का साहित्य आग्रह कारण उपदेशात्मक, उनके उपदेशात्मक हो गया है, ये वाला सही हो जाएगा, ये भी गड़बड़ है, बी वाले को ही यार क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है ना। कह रहा चरित्र गठन को प्रस्तुत किए गए मनोरंजन मात्र के लिए साहित्य से भी हानि नहीं पहुंचनी चाहिए। यहां क्या कहेंगे, कहेंगे सर मनोरंजन मात्र के लिए चरित्र गठन को प्रस्तुत किए गए साहित्य से भी हानि नहीं पहुंचेगी, ये वाला सही हो जाएगा, मनोरंजन पहले आएगा यहां पे। चलो जी अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, इसको हटा दो। कह रहा जनता काफी आक्रोशित थी, क्या कह रहा है, कह रहा जनता खूब आक्रोशित थी, जरा कमेंट करके बताएंगे सभी लोग। अब एक बात बताओ मुझे, कह रहे हिंदी कब तक खत्म हो जाएगी? मैंने कहा कभी नहीं खत्म हो सकती, जब तक पढ़ते रहो। मेरी हिंदी आज तक नहीं खत्म हुई, तुम्हारी कहां से खत्म हो जाएगी ये बताओ पहले तो। हाँ इसकी सिलेबस की हिंदी कंप्लीट हो जाएगी, टेंशन मत लेना। अगर बैच की बात कर रहे हो किसमें, vinay batch में, तो vinay batch में आपकी हिंदी कंप्लीट हो जाएगी, ये मान के चलिएगा। अप्रैल चल रहा है, मई में खत्म कर दूंगा। जनता काफी आक्रोशित है, एक वचन, बहुवचन, द्विवचन कौन सा होगा? देखिए हिंदी में केवल दो वचन होते हैं, एक होता है एक वचन, एक होता है बहुवचन। कुछ ऐसे आते हैं शब्द जो सदैव एक वचन में रहते हैं, सदैव एक वचन में, ठीक है ना। कुछ ऐसे शब्द आते हैं जो सदैव बहुवचन में रहते हैं, जरा ध्यान से समझिएगा सभी लोग। एक वचन में कौन सी बोले सर, जितनी भी आपकी द्रव्यवाचक संज्ञा है, द्रव्यवाचक संज्ञा जानते हो ना, एक दो अपवाद को छोड़ के बाकी सभी, जितनी भी आपकी भाववाचक संज्ञा है, सब एक वचन में। जितनी भी आपकी समूहवाचक संज्ञा है, समूहवाचक किसमें आएंगी? बोले सर सब एक वचन में आएंगी। उसके बाद सहायता शब्द आ जाए एक वचन में आएगा, जनता आ जाए एक वचन में आएगा, ठीक है ना, तास आ जाए एक वचन में आएगा, अग्नि आ जाए एक वचन में आएगा। अग्नि क्या बोलेंगे? कहेंगे सर अग्नि किसमें? एक वचन में। वायु किसमें आएगा? एक वचन में, ठीक है ना। और क्या बोलेंगे? कहेंगे सर वर्षा किसमें आएगा? बोलेंगे सर एक वचन में। बारिश किसमें आएगा? बोले सर एक वचन में आएगा। पवन हवा किसमें आएगा? बोले सर एक वचन में आएगा। ये शब्द याद रखिएगा। कुछ शब्द ऐसे, ऐसे आते हैं जो सदैव बहुवचन में होते हैं। किसमें? बोले सर सदैव बहुवचन में आते हैं, इनको याद रखिएगा, ये कभी भी परिवर्तित नहीं होते, हमेशा बहुवचन में रहते हैं। जैसे आपने कह दिया प्राण, तो क्या बोलेंगे? प्राण निकल गए। जैसे आपने कहा आंसू, तो आंसू क्या बोलेंगे? कहेंगे सर आंसू बह रहे हैं, ठीक है ना, आंसू क्या हो रहे हैं? बह रहे हैं। आपने कहा सर होश उड़ गए। आपने कहा सर दर्शन हो गए, क्या बोलेंगे? दर्शन हो गए। आपने कहा सर अक्षत मिल गया, अक्षत मिल गए, अक्षत होता है। और क्या बोलेंगे? कहेंगे सर हस्ताक्षर भी आपका सदैव बहुवचन में आएगा। हस्ताक्षर के बाद समाचार किसमें आएगा? बोलेंगे सर समाचार भी आपका सदैव बहुवचन में आएगा। लोग भी आपका सदैव बहुवचन में आएगा। और क्या बोलेंगे? कहेंगे सर यहाँ पे जो आदरणीय शब्द है वो भी सदैव एक वचन में, बहुवचन में आएंगे। अब कह रहा है जनता किसमें आएगा? बोले सर जनता एक वचन में, बल्कि यहां पे क्या होना चाहिए था? यहां पे होना चाहिए था सदैव एक वचन में। बोलो समझ आया क्या? ओके जी, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। क्या कह रहा है देखिएगा, कह रहा प्राचीन काल से ही भोपाल धार्मिक, सांस्कृतिक, आर्थिक और राजनीतिक क्रियाकलापों की मुख्य डैश रहा है। क्या रहा है? आप देखिएगा यहां पे डैश क्रियाकलापों की, अब इसके आधार पे आपको यहां पे शब्द बनाना है। क्रियाकलापों की मुख्य केंद्र रहा है। अगर यहां पे का होता, का मुख्य केंद्र रहा है, देखिए ऐसे होता का, उसके बाद आता मुख्य केंद्र रहा है, तब सही हो जाता। का कार्यस्थल रहा है, का मुख्य कार्यस्थल रहा है, तब सही हो जाता। अगर कहता का मुख्य आधार रहा है तब सही हो जाता। लेकिन यहां पे आएगा कि मुख्य भूमि रही है, तब ये क्या होगा? सही होगा ये वाला। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? बोले सर बी वाला आंसर एकदम सही हो जाएगा, सभी लोग याद रखिएगा। क्या आएगा? कहेंगे सर मुख्य भूमि रहे रहा है, मुख्य भूमि रहा है। क्या बोलेंगे? मुख्य भूमि रहा है कि मुख्य भूमि रहा है, ये वाला सही हो जाएगा। क्लियर? बहुत बढ़िया जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। बी आंसर एकदम सही हो गया, ध्यान रखिएगा ये वाला। अगला क्वेश्चन कह रहा है एक वचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द कौन सा है? एक वचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द कौन सा है जरा बताइएगा। और ये शब्द मैंने लिखा नहीं था वहां पे, जल्दी से बता दो स्पीड में। हिंदी की 18 बोलियां हैं बच्चा, उपबोली जो है 18 है, हिंदी की 18 बोलियां हैं। यहां पे आंसर करके बताइएगा सभी लोग। एक वचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द भीड़ है, प्राण है, दर्शन, होश है, हस्ताक्षर है। बोले सर ये तीनों क्या है? बोले सर ये तीनों के तीनों बहुवचन आते हैं जो सदैव बहुवचन रहते हैं। किसमें? बोले सर सदैव बहुवचन में। और ये जो भीड़ है ना, ये किसमें रहेगा? सदैव किसमें रहेगा? सदैव एक वचन में रहेगा। क्यों सदैव एक वचन में रहेगा? मैंने आपको बोला था जो आपके आ, क्या बोलते हैं, जो आपके समूहवाचक, ये क्या है? बोले सर समूहवाचक है, समूहवाचक संज्ञा है या नहीं है? बोले सर बिल्कुल समूहवाचक संज्ञा है आपकी, समूहवाचक संज्ञा। और मैंने आपको बताया था जो समूहवाचक संज्ञा होंगे वो किसमें रहेंगे? वो हमेशा बहुवचन में, एक वचन में रहेंगे। यह गीत डैश से चुराया हुआ नहीं है। आंसर करके बताएगा जरा कौन सा होगा। सभी लोग कमेंट करेंगे जितने लोग हैं यार, कमेंट करेगा स्पीड में। बहुत बढ़िया। एक मिनट का समय दीजिएगा, मैं क्लास शेयर कर लूं। आप लोग तो शेयर करोगे नहीं, मुझे पता है, तो मैं ही कर लेता हूं। चलो जी आ जाओ। यह गीत अरे चुराया हुआ नहीं, मतलब स्वरचित, खुद से रचा गया है। क्या बोलेंगे? कहेंगे सर स्वरचित का मतलब क्या होता है? स्वयं से रचा गया, स्वयं से रचा गया, स्वरचित हो जाएगा। स्वनिर्मित, स्वयं निर्माण किया गया, स्वतः स्वनिर्माण मतलब स्वयं निर्माण किया गया, स्वकृत मतलब खुद किया गया। आंसर क्या होगा? बोले सर ए वाला हो जाएगा। यहां पे क्या लिख देंगे? स्वरचित लिख दें। स्वरचित का मतलब क्या होता है? जो खुद से रचा गया हो। क्लियर? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न वाक्यों में से पूर्ण भूतकाल जरा बताएगा कौन सा है। अब पूर्ण भूतकाल की ट्रिक मैंने क्या बताई थी आपको याद होगा। मैंने कहा था भैया क्रिया होगी लास्ट में और क्रिया के तुरंत बाद क्या लगा होगा? बोलेंगे सर था लगा होगा। क्रिया के ठीक बाद, और कोई सहायक क्रिया नहीं होगी। क्या बोलेंगे? कहेंगे सर क्रिया के ठीक बाद था लगा होगा, था होगा, थी होगा, थे भी हो सकता है। अब क्या कह रहा है जरा समझिएगा। कह रहा है मैंने उसकी कविता सुनी, सुनी क्या है? बोले सर क्रिया है, और क्रिया के ठीक बाद क्या है? बोले सर थी लगा हुआ है। ये कौन सा हो गया? बोले सर ये हो गया आपका पूर्ण वर्तमान, सॉरी पूर्ण भूतकाल हो गया, डी वाला सही। कह रहा है यदि तुम कश्मीर जाते तो बर्फबारी देखने को मिलती, यदि तुम जाते तो बर्फबारी देखने को मिलती, तुम गए नहीं इसलिए बर्फबारी देखने को नहीं मिली। मैंने कहा एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया पर निर्भर हो, वहां क्या होता है? कहेंगे सर वहां पे हेतु हेतु मद भूत होता है। कौन सा? हेतु हेतु मद क्या हो जाएगा? बोले सर हेतु हेतु मद भूत काल हो जाएगा, याद रखिएगा। क्लियर? ये चीज हमेशा याद रखिएगा। कह रहा मेरे घर के सामने निर्माण कार्य चल रहा है, रहा था, तो रहा था, रही थी, रहे थे। मैंने क्या बताया था? रहा था, रही थी, रहे थे। कहेंगे सर यहां क्या हो जाएगा? बोले सर यहां पे अपूर्ण भूत हो जाएगा। क्या होगा? बोले सर अपूर्ण भूत हो जाएगा, याद रखिएगा। क्लियर? हाँ, जल्दी से कमेंट करेंगे सभी लोग। जिस पर मुकदमा चलाया गया हो, अच्छा ये है इनका, कह रहे जिस पर मुकदमा चलाया गया हो उसको अभियुक्त कहा जाता है। हाँ विवेक सिंह जी, जिस पर मुकदमा चलाया गया हो उसको अभियुक्त कहा जाता है। अभियुक्त लिख लीजिएगा, मैं यहां पे लिख देता हूं। क्या बोलेंगे? कहेंगे सर उस पे अभियुक्त कहा जाता है, जिस पे अभियोग लाया गया हो, जिस पे मुकदमा चलाया गया हो। कह रहा है कि उसके बाद क्या कह रहा है, ये तो हो गया पूर्ण भूत का। कह रहा है हो सकता है वह यहां आया ही ना हो। इसका मतलब क्या हुआ? हो सकता है वह यहां आया ही ना हो, अर्थात ये कौन सा हो जाएगा?
बोलेंगे सर ये संभाव्य, क्या बोलेंगे? संभाव्य वर्तमान हो जाएगा। आया ना हो की बात कर रहे हैं, वर्तमान, तो ये संभाव्य वर्तमान हो गया। क्लियर? चलिए एनसीईआरटी में सत्रह नहीं अट्ठारह होंगे, आप सही से देखिए। रेखांकित वाक्य खंड को उपयुक्त शब्द से बदलें और बताएं आज तुमने मुझे वह उपहार दिया है जिसे कभी भुलाया नहीं जा सके। अब जिसे भुलाया नहीं जा सकता उसको क्या कहा जाता है, जरा बताइएगा। जिसको भुलाया नहीं जा सकता उसे क्या कहा जाता है, कमेंट करेंगे सभी लोग। मिल्खा सिंह जी का आज बर्थडे है, सभी लोग विश कर दीजिएगा, happy birthday to you, to you, happy वाला बर्थडे मिल्खा सिंह जी, एकदम तगड़ी दौड़ लगाइए, थोड़ा सा स्पीड में चलिएगा। स्मरणीय का मतलब क्या होता है? बोले सर याद रखने योग्य। क्या कहेंगे? याद रखने, आगे से हट जाऊंगा मैं अभी, याद रखने योग्य। अविस्मृत जो याद ना हो, अविस्मृत जो भूल गए हैं, अविस्मृत लिखा है ना, नहीं अविस्मृत, हाँ जिसे भूला ना हो, जिसे भूला ना हो। उसके बाद कह रहा विस्मृत, जिसे भूल गए हो। कह रहा अविस्मरणीय जो भूलने योग्य ना हो, क्या बोलेंगे? जो भूलने योग्य ना हो, जिसे कभी भुलाया ना जा सके या जो भूलने योग्य ना हो उसे क्या कहा जाता है? बोलेंगे सर उसे अविस्मरणीय कहा जाता है। और स्मरणीय का मतलब क्या होता है? याद रखने योग्य, जो याद रखा जाता है, समझ गए। और उसके बाद कह रहा है कि विस्मरणीय का मतलब क्या होता है? अगर पूछ ले विस्मरणीय का मतलब क्या होगा तो क्या कहेंगे? कहेंगे सर विस्मरणीय का मतलब होता है जिसे या फिर जो, जो भुलाए जाने योग्य है या जिसे भुला दिया गया हो। अगले पे आ जाओ, कह रहा है निम्नलिखित में से ईसत शब्द का विलोम क्या होगा बताना है सभी। ईसत का मतलब क्या होता है? ईसत का मतलब होता है कम। ईसत का मतलब क्या होता है? सर ईसत का मतलब होता है कम। अब ईसत का विलोम यहां पे क्या होगा जरा बताइएगा। अनीस होगा, प्रेम होगा, जीव होगा। अनीस का मतलब क्या होता है? आम आ धन नीस, अर्थात जो जिसके अंदर क्या बोलेंगे, जो दुष्ट नहीं है, अर्थात इसका विलोम क्या होगा? बोलेंगे सर इसका विलोम दुस्शील हो जाएगा। क्या बोलेंगे? दुस्शील हो जाएगा। जिसके अंदर सील ना हो, ठीक है ना, उसे क्या कहा जाता है? जिसके अंदर सील हो उसे अनीस कहा जाता है। दुस्शील हो जाएगा इसको, या आप इसको दुष्ट भी कर सकते हो इसका विलोम, ठीक है ना। यहां पे ईशत का विलोम क्या हो जाएगा? बोलेंगे सर प्रचुर हो जाएगा। प्रचुर का मतलब होता है पूरा या पूर्ण। क्या बोलेंगे? पूरा या प्रचुर का मतलब होता है पर्याप्त। ओके, उसके बाद कह रहा प्रेम का क्या होगा? बोलेंगे सर प्रेम का घृणा हो जाएगा। और जीव का क्या होगा? कहेंगे सर जीव का आप देह कर दीजिएगा विलोम, या फिर ईश्वर भी कहा जाता है, जीव का विलोम ईश्वर भी बन सकता है। यह चीज जरूर याद रखिएगा सभी लोग। क्लियर? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किस विकल्प में सभी शब्द स्त्रीलिंग है। अब स्त्रीलिंग और पुल्लिंग पहचानने का सबसे आसान सा तरीका क्या है कि शब्द के बाद में क्या लगाना है आपको? कहेंगे सर शब्द के बाद में या तो क्रिया लगा लो, शब्द के पहले या बाद में, या सर्वनाम या विशेषण लगा लो, ठीक है ना। तो यहां क्या बोलेंगे जरा बताइएगा।
कमेंट करेंगे सभी लोग। नहीं, वो सजीव का निर्जीव होगा। अगर आ जाए आपसे पूछे सजीव मतलब जीव के साथ में, तब आप कर दीजिएगा सर निर्जीव होगा। क्या होगा? बोलेंगे सर निर्जीव हो जाएगा, सजीव का निर्जीव। अब देखो कह रहा भूख लगी है, क्या बोलेंगे? भूख लगी है मतलब स्त्रीलिंग हो गया, मैंने क्रिया लगाया, ठीक है ना। नाच हो रहा है तो क्या बोलेंगे? कहेंगे सर ये पुल्लिंग हो गया। कह रहा चाल चलन अच्छा है, पुल्लिंग हो गया। मिठास अच्छी है, ये स्त्रीलिंग हो गया, ठीक है ना। उसके बाद क्या कह रहा है? कह रहा बात हो गई, ये स्त्रीलिंग हो गया। और कह रहा है खेत अच्छा है या बड़ा है, ये पुल्लिंग हो गया। लेकिन आप कहोगे चमक हो रही है और आहट हो रही है, तो क्या बोलेंगे? कहेंगे सर ये दोनों के दोनों क्या है? दोनों के दोनों ये स्त्रीलिंग शब्द है। क्या है? बोलेंगे सर ये स्त्रीलिंग शब्द है। तो ऐसे ही हमेशा करिएगा जितने लोग भी हो। इसमें आपको किसको किसको दिक्कत हो सकती है मैं बताऊं, जैसे वेस्ट बंगाल वाले हैं, उड़ीसा वाले हैं, महाराष्ट्र वाले हैं, और जो अदर जो हिंदी भाषी क्षेत्र के नहीं, उनको दिक्कत हो सकती है इस क्वेश्चन में कि यार खेत बात होती है या बात होता है, वहां तो चाय पी पी नहीं जाती, वहां चाय पिया जाता है। एनसीईआरटी सत्रह है इसलिए आपसे पूछ रहे हैं। एनसीईआरटी में सत्रह, मैंने एनसीईआरटी तो अभी नहीं देखी है इसकी, ठीक है ना, अभी याद नहीं है मुझे, मतलब एनसीईआरटी तो मैं खूब पढ़ा हूं लेकिन मुझे याद नहीं। लेकिन 18 आपके जो भी आयोग है ना, वो 18 ही मानते हैं आपके जो उपबोली हैं, 18 ही आप भी करिएगा मेरे हिसाब से। बाकी मैं इसको एक बार देखूंगा फिर मैं बताऊंगा। ओके चलिए जी, कह रहा चिकने मुंह का ठग होना का मतलब क्या होता है? ऐसा व्यक्ति जो देखने और बात करने में भला मानस हो, दो व्यक्तियों को आपस में लड़ाने वाला, ऐसा व्यक्ति जो बड़ी बड़ी बातें बनाने में माहिर हो, या फिर ऊपर से मीठी बातें करने वाला किंतु अंदर से धोखेबाज। तो क्या बोलेंगे सभी लोग कमेंट करके बताएंगे थोड़ा सा स्पीड में, और लाइक वाइक वाला बटन दबा दिया करो यार सभी लोग। हाँ बिल्कुल देखूंगा रोशन त्रिपाठी जी, एक बार देखूंगा फिर मैं बताऊंगा। हाँ, वैसे मेरे हिसाब से अट्ठारह ही होती, मैंने अट्ठारह पढ़े। क्या बोलेंगे? चिकने मुंह का ठग होना, ऊपर से मीठी बातें करने वाला किंतु अंदर से धोखेबाज, इसको क्या बोला जाता है? बोलेंगे सर ये बोलते हैं इसको चिकने का चिकना चिकने मुंह का ठग होना, ठीक है ना, याद रखिएगा, मीठी छुरी जिसको बोलते हैं। कह रहा कौन सा शब्द स्त्रीलिंग का नहीं है, इसमें से स्त्रीलिंग शब्द कौन सा नहीं है आपको बताना है। कह रहा छात्रा है, पृथ्वी है, वधु है और जीवन है। क्या बोलेंगे? कहेंगे सर तुम्हारी वधु आ गई। वधु का मतलब क्या होता है? बहू। हाँ, जीडी से थोड़ा सा अपर मिलेगा आपको सीआरपीएफ वाला, थोड़ा सा स्पीड में कमेंट करेगा। कह रहा क्या वधु आ गई, ऐसे तो बोलेंगे ना, वधु आ गई, तुम्हारी वधु आ गई। पृथ्वी घूम रही है, क्या कहेंगे? घूम रही, क्रिया लगा करके देखो, रही है, क्रिया क्या बन रही? स्त्रीलिंग, आ गई स्त्रीलिंग। छात्रा आ गई, क्या बोलेंगे? छात्रा आ गई पढ़ के, तो ये भी क्या हो गया? स्त्रीलिंग हो गया। मतलब इन तीनों शब्दों में क्रिया कैसी बन रही? बोलेंगे सर स्त्रीलिंग बन रही, अर्थात ये तीनों शब्द क्या है? स्त्रीलिंग है। जीवन कहेंगे सर जीवन अपना अच्छा चल रहा है, क्या बोलेंगे? जीवन अच्छा चल रहा है, अर्थात जीवन क्या हो गया? बोलेंगे सर जीवन आपका पुल्लिंग हो गया, याद रखिएगा। हिंदी में दो ही लिंग होते हैं, एक स्त्रीलिंग, एक कौन सा होता है? पुल्लिंग। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं, फिर से एक बार बताइएगा, यहीं पे क्वेश्चन आपसे पूछ ले कि राष्ट्रपति में कौन सा लिंग है, जरा बताइएगा। यहीं पे पूछ लेगा राज्यपाल में कौन सा लिंग है, जरा बता दीजिएगा। यहीं पे पूछेगा आपसे मुख्यमंत्री में कौन सा लिंग है जरा बताइएगा, डॉक्टर में कौन सा लिंग है जरा बताइएगा, डॉक्टर में जल्दी जल्दी बता दो। आपसे पूछेगा मास्टर में कौन सा लिंग है, आपसे पूछ लेगा बताइए चित्रकार में कौन सा लिंग है। ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे। अब आपको यह बताना है इनमें कौन सा लिंग है। तो बोले सर क्या है, स्त्रीलिंग या पुल्लिंग? बिल्कुल सही, क्या बोलेंगे कहेंगे सर ये उभयलिंग वाले शब्द हैं। उभयलिंग शब्द वे शब्द होते हैं जो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग में समान रूप से यूज होते हैं, याद रखिएगा। अर्थात इसको क्या बोलोगे, कहेंगे सर उभयलिंग। अब आप कहोगे सर उभयलिंग तो मतलब विनय भैया आपने बताया नहीं कि हिंदी में तो दो, दो ही लिंग होते हैं। मतलब कभी भी अगर हिंदी में पूछे भेद कितने होते हैं, क्या पूछे, लिंग के भेद पूछे कितने होते हैं हिंदी में लिंग के भेद, तो क्या बोलेंगे, कहेंगे सर केवल दो होते हैं। कौन कौन से, एक होता है आपका स्त्रीलिंग और एक कौन सा होता है, बोलेंगे सर एक होता है आपका पुल्लिंग, याद रखेगा। उभयलिंग अलग से आता है आपका, ये भेद में नहीं आता है। ओके चलो जी, कह रहा हमारा देश धीरे धीरे आत्मनिर्भरता के डैश की ओर बढ़ रहा है। हमारा देश हमारा देश धीरे धीरे आत्मनिर्भरता के किसकी ओर, गंतव्य, कारण, लक्ष्य या यश की ओर। यश का मतलब क्या होता है, यश का मतलब होता है फेमस होना, ठीक है ना। हम कैप इसलिए लगाते हैं मयंक मीना जी क्योंकि मेरे बाल कम है और मैं स्टार्टिंग से ही कैप लगा करके आ रहा हूं, तो अभी वो छवि बनी हुई है इसलिए मैं नहीं उतारता, और मुझे नहीं लगता इसमें किसी को प्रॉब्लम होती होगी। अगर मीना जी को प्रॉब्लम है तो बताइए, उतार के पढ़ाने लगे। इसका कोई मतलब क्वेश्चन से रिलेटेड है नहीं, आप पूछ रहे हैं, आपकी ठंडक के लिए मैं बता देता हूं, ठीक है ना। कह रहे यश का मतलब होता है फेमस, जो फेमस बंदा है। लक्ष्य का मतलब आप जानते हो उद्देश्य क्या है, कारण का भी मतलब उद्देश्य होता है, गंतव्य का मतलब होता है जाना, जहां आप जा रहे हैं उस स्थान को गंतव्य कहा जाता है। तो क्या बोलेंगे, कहेंगे सर लक्ष्य क्या हो जाएगा, यहां पे सी वाला आंसर सही हो जाएगा, ठीक है ना। कौन सा हो जाएगा, बोलेंगे सर सी वाला आंसर सही हो जाएगा, लक्ष्य option number C is right. Clear. चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। कह रहे निम्नलिखित में से किस वाक्य में विस्मयादिबोधक अव्यय का प्रयोग किया गया है, जरा बताइएगा, कमेंट करेंगे सभी लोग। चलो अच्छा हुआ कि तुम्हारी बात मान ली, अब मैं क्या करूं, प्राय ऐसा ऐसे जल, लोग जल्द जल्दी साथ छोड़ जाते हैं। अच्छा तुम दस साल पहले यहां आए थे, क्या कह रहा है, चलो अच्छा हुआ कि तुम्हारी बात मान ली, अब मैं क्या करूं, प्राय ऐसे लोग जल्दी साथ छोड़ छोड़ जाते हैं। अच्छा तुम दस साल पहले यहां आए थे। अब ध्यान से समझिएगा इसके बारे में, ये क्या होता है बोले सर, हमेशा वाक्य के पहले लगेगा, जैसे यहां पे ये अच्छा लगा हुआ है, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए यहां पे लग गया वाह, एक शब्द आ गया। अब इसके बाद या तो ये वाला चिन्ह लगा होगा, इसके बाद या तो आपका कौन सा बोलेंगे सर ये वाला चिन्ह लगा होगा, या तो इसके बाद कौन सा बोलेंगे सर ये जो इसमें चिन्ह लगा हुआ है कौन सा बोले सर ये वाला चिन्ह लगा होगा। समझ लीजिएगा विस्मयादि बोधक का प्रयोग किया गया है, हमेशा वाक्य से पहले होगा। अगर इसको हटा भी दोगे तो वाक्य में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यह हमेशा स्वतंत्र होता है, ठीक है ना। तो आंसर कौन सा होगा बोले सर डी वाला हो जाएगा, लेकिन अभी इसका भी पोस्टमार्टम करना जरूरी है। कह रहा प्राय ऐसे लोग जल्दी साथ छोड़ देते हैं, कब छोड़ते हैं जल्दी, तो यहां भी क्या हो गया बोले सर यहां भी कालवाचक क्रिया विशेषण हो गया, ठीक है ना। और यहां भी कौन सा हो गया? प्राय, यहां भी कह रहा है सर कालवाचक क्रिया विशेषण हो जाएगा। तो इन दोनों में कौन सा है? बोले सर इन दोनों में क्रिया विशेषण का यूज किया गया है, ठीक है ना, क्रिया विशेषण अव्यय का। कह रहा अब मैं क्या करूं, तो करूं कब? अब अब ये क्या हो गया? बोले सर ये भी कालवाचक क्रिया विशेषण है, तो ये भी यहां यहीं पे हो जाएगा। चलो अच्छा हुआ कि तुम्हारी बात मान ली। तो यहां पे ये जो की है ना, ये कौन सा है? बोले सर ये समुच्चय बोधक अव्यय। कौन सा है? बोले सर ये समुच्चय बोधक अव्यय है, ध्यान रखिएगा। समुच्चय बोधक अव्यय किसे कहा जाता है सर? तो बोले सर समुच्चय बोधक कहा जाता है जो एक उपवाक्य को दूसरे उपवाक्य से मिलाता है, उसे क्या कहते हैं? समुच्चय बोधक अव्यय कहा जाता है। बोलिए समझ आया क्या? चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। आज चाय नहीं पी, अजी चाय आई नहीं तो कहां से पी लूं। ऑप्शन नंबर डी वाला क्या हो जाएगा? बोले सर डी वाला सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा सभी लोग, कौन सा? डी वाला सही है। ओके, अगला क्वेश्चन कह रहा है किस क्रम में संप्रदान कारक का प्रयोग किया गया है। अब संप्रदान कारक की विभक्ति क्या होती है? बोलेंगे सर एक तो विभक्ति इसकी होती है के लिए, या फिर एक विभक्ति कौन होती है? बोलेंगे सर एक विभक्ति को भी आती है। को विभक्ति कब आती है? जब क्रिया देने के अर्थ में हो। क्या बोलेंगे? कहेंगे सर क्रिया अगर देने के अर्थ में है, क्रिया किसके अर्थ में? बोलेंगे सर देने के अर्थ में, तब कौन सा हो जाएगा? बोलेंगे सर तब आपका को विभक्ति आएगी। लेकिन यहां क्या कह रहा है? बच्चों के लिए मिठाई लाओ, के लिए आ गया, बोलेंगे सर आंसर ए वाला हो गया। लेकिन इसका भी पोस्टमार्टम कर लेते, कह रहा हाथ से घड़ी गिर गई। अब से विभक्ति आ रही है किसके अर्थ में? घड़ी और हाथ को अलग करने के अर्थ में, अर्थात यहां पे जो हाथ है वो कौन सा हो जाएगा? बोलेंगे सर अपादान तत्पुरुष, वो अपादान कारक हो जाएगा। उसके बाद क्या कह रहा है? से विभक्ति आ रही, कह रहा है हिमालय से नदी निकलती है, से विभक्ति अलग होने के अर्थ में आ रही, निकलने के अर्थ में आ रही है, यहां भी अपादान कारक हो जाएगा। आसमान का रंग नीला है, किसका? आसमान का रंग, तो रंग और आसमान का क्या बता रहा है? बोले सर संबंध बता रहा है, काकी के रा रे री, ये कौन सा हो जाएगा? बोले सर ये आपका संबंध कारक हो जाएगा। बोलो क्या समझ में आया सभी को या नहीं आया, एक बार कमेंट करके बताइएगा। लाइक वाला बटन दबाएंगे सभी लोग। अगला कह रहा है निम्नलिखित वाक्य खंड को एक उपयुक्त शब्द से बदलें और बताएं जो बुद्धि द्वारा जाना जा सके उसे क्या कहा जाता है, जरा कमेंट करिएगा, थोड़ा सा स्पीड में कमेंट कर दीजिए। संबोधन नहीं होता, संबंध होता। संबोधन कारक वहां होता है जैसे कह दिया हे राम तुम कहां हो, अरे मोहन यहां हो, ये संबोधन वाले हो गए। थोड़ा सा कमेंट स्पीड में अगर हो सके तो बढ़ा दीजिए। मीनाक्ष बोलेंगे बोधगम्य या प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष का मतलब होता है जो जो आंखों के सामने हो, जो आंखों के सामने हो उसे क्या कहा जाता है? बोले सर प्रत्यक्ष। और जो आसानी से समझ में आ जाए या जो बुद्धि द्वारा जाना जा सके आसानी से, उसे क्या कहा जाता है? बोले सर उसको बोधगम्य कहा जाता है, जो बुद्धि द्वारा जाना जा सके, या फिर जो आसानी से जाना जा सके उसको सुबोध भी कह देते हैं, याद रखेगा। सुबोध का मतलब आसानी से जानने योग्य। कह रहे निम्नलिखित वाक्य में की किस कारक का परसर्ग है, जरा बताएगा, इंगित कर रहा है। यहां से 100 मीटर की दूरी पर मेरा घर है, 100 मीटर की दूरी पर मेरा घर है। यहां पे ये जो की शब्द दिया हुआ है ये किसकी ओर इंगित कर रहा है? कर्म कारक की ओर, संबंध की ओर, अपादान या संप्रदान। अब ध्यान से समझिएगा, कह रहा है यहां से 100 मीटर, अगर से आता ये किसमें आता? बोले से सर ये अपादान में आ जाता, ठीक है ना।
पर आता तो किसमें आता? बोले सर पर आता तो आ जाता किसमें? बोले सर यहाँ पे अधिकरण नहीं दिया हुआ है, ये आ जाता अधिकरण में। किसमें? बोले सर अधिकरण कारक में, ठीक है ना। उसके बाद कह रहा की किसमें आएगा? बोले सर का की के सब संबंध में आते हैं, बी वाला आंसर सही हो जाएगा। समझ पाया नहीं समझ पाए एक बार बताएगा सभी लोग। क्लियर? बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन कह रहा है रेखांकित सर्वनाम का प्रकार चिन्हित कीजिए और बताइए। यहां पे, यहां पे केवल बताना है आपको, केवल इस वाले को देखिएगा, वाक्य को छोड़ दीजिएगा। कह रहा कोई तो होगा जो तुम्हारी सहायता कर सके। आंसर करके बताइएगा जरा कौन सा वाला यहां पे सर्वनाम होगा। स्पीड में आंसर करेंगे सभी लोग। अब अगर पूरे वाक्य देखिए ध्यान से समझिएगा, अगर आपसे पूछता पूरे वाक्य में सर्वनाम कौन सा, तब क्या बताते हैं सर संबंधवाचक सर्वनाम है। क्यों? क्योंकि कह रहा है कोई तो होगा तो होगा जो तुम्हारी, तो जो, तो ये क्या होगा बोलो सर संबंधवाचक योजक से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है ना। लेकिन यहां कह रहा है कोई आपसे कह दे कुछ, कह दे किसी, किसी कह दे, किन्हीं कह दे, किन्हीं ने कहा था या किसी ने कहा था, तो क्या बोलेंगे? कहेंगे सर ये शब्द किसमें आएंगे? ये हमेशा अनिश्चयवाचक सर्वनाम में आते हैं, याद रखिएगा। निश्चयवाचक में क्या होगा? बोले सर यह आ जाएगा, वह आ जाएगा, यह कलम है, वह मेरा भाई है। पुरुषवाचक में तीन भेद होते हैं, आपको मैं बता चुका हूं। एक कौन सा बोलेंगे सर एक उत्तम, एक कौन सा बोलेंगे सर एक मध्यम होता है, एक कौन सा होता है बोलेंगे सर एक अन्य पुरुष होता है, ठीक है ना। उत्तम पुरुष में मैं आ जाएगा, हम आ जाएगा, या मेरा आ जाएगा, हमारा आ जाएगा। मध्यम पुरुष में तू हो जाएगा, तुम हो जाएगा, और क्या बोलेंगे, कहेंगे कोई आदरणीय है तो आप बोल देंगे। अन्य में वो हो जाएगा, वे हो जाएगा, और वह भी हो जाएगा, उसका भी हो जाएगा, उसकी भी हो जाएगा। क्लियर? चलिए जी अगले पे आ जाओ। कह रहा चंद्रकांता डैश पूर्वक संबंधों निमंत्रण, सॉरी चंद्रकांता डैश पूर्वक सबको निमंत्रण दे गया। उचित शब्द चुनकर वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। आप कैसे ये देखिए रिक्त स्थान कैसे भरना है आपको। आपने कहा चंद्रकांता, उसके बाद कह रहा पूर्वक। अब इसमें से आपको देखना कि पूर्वक किसके साथ लग सकता है। अब अगर आपने यहां पे सविनय के साथ पूर्वक लगा दिया तो ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सा का मतलब साथ में हो ही गया, सा का मतलब साथ में, ठीक है ना, किसके विनय के साथ में, तो पूर्वक लगाने की आवश्यकता नहीं है। सदाशय पूर्वक ये तो हो नहीं सकता, सदाशय मतलब सच्चा है जिसका आशय, सदाशय मतलब हो गया। कह रहा विनय पूर्वक लग सकता है, साग्रह नहीं लग सकता। इसको तोड़ोगे यहां से सा निकलेगा, उसके बाद आग्रह निकल के आएगा। साग्रह क्या होगा? आग्रह के साथ में, तो आग्रह के साथ में आपने लिख दिया तो पूर्वक नहीं लिख सकते। फिर कौन सा बोलेंगे सर सी वाला आंसर सही हो जाएगा। यहां पे क्या कहेंगे? कहेंगे सर विनय पूर्वक, आंसर एकदम सही हो गया। बोलो समझ आया क्या? बहुत बढ़िया, हाँ मेरा ही नाम आएगा। आ जाओ। कह रहा शिक्षा के प्रसार के साथ किसी क्षेत्र की परिभाषिक भाषा के शब्द और प्रयोग सामान्य भाषा में घुल मिल जाते हैं। आपको बताना यहां पे गलती कहां पे। पिंकी जी कमेंट करके बताइएगा। चलिए साइना प्रवीण जी, रजनी जी, सचिन चौधरी जी और नेहा सैनी जी, और कौन है, लकी सिंह जी हैं, रोशन त्रिपाठी जी हैं, तनु चौधरी जी हैं, वन मैन आर्मी है। और मैं इस कैप से बड़ा परेशान हो गया, बहुत जल्दी ये कैप मैं उतारने वाला हूं, तो आप लोगों के क्वेश्चन ऐसे ही बंद हो जाएंगे। एक बार लाइक वाला बटन दबाइएगा सभी लोग।
जितने लोग भी हो, क्या बोलेंगे? सबका ए आ रहा है, सारे ए के साथ जा रहे हो। हाँ चलिए, कह रहा शिक्षा के प्रसार के साथ किसी क्षेत्र की परिभाषिक भाषा, शिक्षा के प्रसार के साथ किसी क्षेत्र की भाषा के शब्द, किसी क्षेत्र के भाषा के शब्द, क्या बोलेंगे? हाँ, किसी क्षेत्र की भाषा और प्रयोग, भाषा के शब्द नहीं आएगा, भाषा और प्रयोग सामान्य भाषा में घुल मिल जाते हैं। शिक्षा के प्रसार के साथ किसी क्षेत्र की भाषा और प्रयोग सामान्य भाषा में घुल मिल जाते हैं। नहीं, इसके शब्द आएगा। कह शिक्षा के प्रसार के साथ किसी क्षेत्र की भाषा के शब्द प्रयोग और प्रयोग सामान्य भाषा में घुल जाते हैं। बिल्कुल सही है। क्या बोलेंगे? क्या शब्द आएगा यहां पे, फिर से पढ़िएगा। शिक्षा के प्रसार के साथ किसी भी क्षेत्र, किसी क्षेत्र की भाषा के शब्द और प्रयोग सामान्य भाषा में घुल मिल जाते हैं। बोले सर केवल यहां पे गलती है, इसको हटा दीजिएगा, ऑप्शन नंबर ए सभी लोग ठोक दीजिएगा। क्लियर? चलिए, सिट्टू भौरिया जी, बढ़िया नाम है आपका। निम्न में से शुद्ध मुहावरे का चयन कीजिए। देखिए नाम बनाने से बनता है, आपका नाम तभी कोई लेगा जब आप अपना नाम बनाएंगे, तो आपको अगर नाम बनाना है तो उसके लिए आंसर देना पड़ेगा। थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दीजिए। मेरा टाइम क्या है, तीन बजे से डेली क्लास चलती है। नाक पर मक्खी ना बैठने देना, क्या बोलेंगे? नाक पर मक्खी ना बैठने देना, इसका मतलब क्या हुआ कि भैया आंच ना आने देना। क्या कहेंगे? आंच ना आने देना। जैसे आपसे बात हो रही है, आपका दोस्त आपको कोई गलत बता रहा है, आपका दोस्त एकदम तुम्हारे ऊपर आंच नहीं आने दे रहा है, वो तो नाक पे मक्खी नहीं बैठने दे रहा है, मतलब किसी की बात सुन ही नहीं रहा है, अपनी बात अलापे जा रहा है। जितना आवश्यक हो इसके लिए एक अर्थ बताइएगा क्या होगा? अल्प का, पर्याप्त का, काफी का या अधिक का। जितना आवश्यक हो क्या बोलेंगे? कहेंगे सर काफी। कॉफी पीने वाली नहीं, काफी मतलब मतलब है, बहुत है, पर्याप्त है, ठीक है ना। तो ये वाला काफी हो जाएगा, सी वाला। कहना निम्न में से शुद्ध मुहावरे का चयन कीजिए और शुद्ध मुहावरे का अर्थ बता दीजिए क्या हो, सॉरी मुहावरा बताइएगा। सर पर हाथ ना रखने देना, पुट्ठे पर हाथ ना रखने देना, तो क्या बोलेंगे? कहेंगे सर पुट्ठे पर हाथ ना रखने देना, इसका मतलब क्या हुआ? कहेंगे सर इसका मतलब हुआ पास ना आने देना, पास ना आने देना, ठीक है ना, ये वाला हो जाएगा। तो सी वाला आंसर क्या हो जाएगा? बोलो सर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है सर्वोचित शब्द से दिया गया वाक्य पूर्ण करें, और क्वेश्चन आपका यहां से स्टार्ट होता है, ठीक है ना। कह रहे दुनिया में अब बहुराष्ट्रीय कंपनियों का डैश कायम हो चुका है। इन बहुराष्ट्रीय कंपनियों का इतना प्रभाव है कि आज दुनिया के तमाम देशी देशों की सरकारें उनके इशारों पर बनती बिगड़ती हैं। क्या कह रहा है जरा बताएगा, क्या होगा यहां पे? वर्चस्व होगा, वर्चस्व कोई शब्द नहीं होता। विस्तार होगा, अभाव तो यहां पे नहीं आएगा क्योंकि कायम कर रहा है, तो बोलेंगे सर अभाव नहीं आएगा, अभाव कायम हो चुका है ये तो नहीं होगा, आप इससे पूरा पढ़ के समझ सकते हो। क्या बोलेंगे? कहेंगे सर वर्चस्व मतलब शक्ति, वर्चस्व, पावर। अब क्या कहेंगे, अब बहुराष्ट्रीय कंपनियों का वर्चस्व, वर्चस्व मतलब पावर, बल जो है कायम हो चुका है। इन बहुराष्ट्रीय कंपनियों का इतना प्रभाव है कि आज दुनिया के तमाम देशों की सरकारें उनके इशारों पर बनती बिगड़ती हैं। तो सी वाला आंसर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला कह रहा है ये आपकी छह घंटे की मैराथन आ रही है पंद्रह अप्रैल सुबह नौ बजे से, याद रखिएगा। यहां पे शीना मैम आपको पढ़ाने वाली है इंग्लिश, मतलब छह घंटे की महामैराथन में एसएससी एमटीएस की इंग्लिश खल्लास एकदम, जो सीजीएल की इंग्लिश दे रहे हैं वो भी खल्लास, सीआरपीएफ बीएसएफ अगर किसी ने इंग्लिश ले रखा है तो वो लोग भी पढ़ सकते हैं। शीला अपने कपड़े स्वयं धोती है, यहां पे आपको बता रहे रेखांकित शब्द का सर्वनाम शब्द उचित क्या होगा जरा बताइएगा। अब देखिए कभी भी ऐसा आ जाए, मैंने आपको बताया था, कभी भी आ जाए अपने आप, क्या बोलेंगे, अपने आप। कभी भी आ जाए स्वयं आ जाए किसी भी वाक्य में, कभी भी खुद आ जाए किसी भी वाक्य में, कभी भी स्वतः आ जाए किसी भी वाक्य में, कभी भी निज आ जाए किसी वाक्य में और पूछे इसमें कौन सा सर्वनाम होगा, तो क्या बोलेंगे, इस वाक्य में कौन सा सर्वनाम होगा। या देखो भैया चाय आ गई हमारी, आपने कहा था ना चाय आ गई टाइम से, अब आ जाओ, कह रहे कौन सा होगा, जरा कमेंट करके बताइएगा सभी लोग। बिल्कुल सही, क्या बोलेंगे, कहेंगे सर हमेशा निजवाचक सर्वनाम होगा, याद रखिएगा सभी लोग, अर्थात आंसर बी वाला एकदम सही हो जाए। क्लियर? चलिए जी अगले पे आ जाओ। कह रहा दिए गए वाक्य के वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध अंश का चयन कीजिएगा और बताएगा वर्तनी के अकॉर्डिंग कौन सा वाला गलत है। परीक्षा में, परीक्षा है, मैं पढ़ाई में व्यस्त हूं, समय का दुरुपयोग नहीं कर सकता, आपको बताना है कौन सा वाला सही होगा। अरे महाराज बैंड वेलॉक भाई साहब जी, मेरा टाइम तीन बजे से क्लास होती है। एक ही एक ही भाई मेरा टाइम क्या है, कौन से टाइम क्लास की बात कर रहे हो ना, कौन सा वाला टाइम पूछ रहे हो, यही टाइम है यार, तीन बजे से, तीन से चार क्लास होती है यहां पे, तीन पीएम से फोर पीएम तक, फोर पीएम तक, समझ गए नहीं समझे? और लिख दूं, तीन बजे से डेली क्लास चलती है, लिख दिया भैया तीन बजे से डेली। क्या बोलेंगे कहेंगे सर यहां पे अशुद्ध बताना है, परीक्षा है, मैं पढ़ाई में व्यस्त हूं, समय का दुरुपयोग नहीं कर सकता। आया ना सभी का ये बाईस, फिर से बता दें, अच्छा बता रहे हैं। तो यहां पे क्या होगा, बोले सर यहां पे ऐसे करेंगे, दुरुपयोग, छोटा ऊ बनाएंगे, यहां पे रा ऐसे लिखा, उसके बाद ऐसे छोटा ऊ, दुरुपयोग होगा। अब यहां पे क्या दिया हुआ है, बोले सर यहां पे बड़ा मतलब बड़ा वाला ऊ लगा हुआ है, ये वाला सही हो जाएगा, याद रखिएगा। अर्थात इसकी वर्तनी गलत है ऑप्शन नंबर ए वाले की। बड़ा देर में आया भाई साहब, बाईस छब्बीस पे आ गया, छह क्वेश्चन के बाद कह रहे हो बाईस वाला बता दीजिए। कह रहा जितना आवश्यक हो, मतलब जितना आवश्यक हो काफी है, ठीक है ना, तो काफी होगा यही वाला। सीआरपीएफ में पूछा गया क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। चलिए जी आ जाइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कह रहा निम्न में से शुद्ध लोकोक्ति का चयन कीजिए और बताइए शुद्ध लोकोक्ति कौन सी होगी। लकड़ी की नाव नहीं चलती, कागज की नाव नहीं चलती, मिट्टी की नाव नहीं चलती, लोहे की नाव नहीं चलती। थोड़ा सा स्पीड में बताइएगा सर जी, मेरे फॉर्म के फोटो पर डेट और नाम तो रिजेक्ट हो जाएगा।
फॉर्म रिजेक्ट, दूसरा भर दीजिए। हाँ, या तो उसको एडिट करिए अगर ऑप्शन हो तो, वरना दूसरा भर दीजिए, हंड्रेड परसेंट रिजेक्ट हो जाएगा अगर आपने सिग्नेचर और डेट दोनों एक ही पे लिख दिया है। अच्छा जी, कह रहा निम्न में से शुद्ध लोकोक्ति कौन सी होगी? बोलेंगे सर पॉइंट नंबर चौदह देखिएगा, उसमें लिखा हुआ है साफ साफ, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। कागज की नाव नहीं चलती, क्या बोलेंगे? कहेंगे सर बी वाला आंसर सही हो जाएगा, बी वाला। इसका मतलब होता है गलत काम हमेशा नहीं चलता, गलत काम सदैव नहीं चलता, ये वाला क्या हो जाएगा? एकदम सही हो जाएगा। बी वाला आंसर आपका एकदम सही आ जाएगा, ठीक है ना। चलो इसका अर्थ लिख दिया। किस वाक्य में व्यक्तिवाचक, देखिए ध्यान से समझिएगा, व्यक्तिवाचक संज्ञा जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयुक्त हुई है, मतलब व्यक्तिवाचक से क्या बनी है? जातिवाचक बनी है। ऐसा कौन सा वाक्य है जरा पढ़ के बताइएगा सभी लोग। अरे यार इसको हटाओ यार, कोई महाराजा को कोई भैया टाइम पूछ रहा है आपका। अच्छा ऐप का टाइम क्या है? अरे हम भी पागल हैं। ऐप का जो टाइम है वो बारह बजे से मेरी क्लास चलती है, ठीक है ना, बारह बजे से एक बजे से मेरे जस्ट बाद आपकी हिंदी वाली वो मैथ्स वाली क्लास चलती है, बारह बजे से आपकी हिंदी वाली क्लास चलती है, ठीक है, ये वाली क्लास। अब आ जाओ, कह रहा देश को नटवर लाल ने, नटवर लालों ने तरह तरह से ठगा है। अच्छा सी आया फरमान खान का। कह रहा लौह पुरुष के दृढ़ संकल्प से, संकल्प ने देश को एक सूत्र में बांधा है। भाषा की विभिन्नताओं के बावजूद देशवासी अभिन्न है, हमें बुराइयों से दूर रहना चाहिए। अब देखो जरा इसको पोस्टमार्टम करता हूं। कह रहा हमें बुराइयों से दूर रहना चाहिए। बुराइयों क्या है? बोले सर जातिवाचक संज्ञा। क्या कहेंगे? कहेंगे सर जातिवाचक हो जाएगा। उसके बाद कह रहा भाषा की विभिन्नताओं के बावजूद देशवासी, देशवासी एक नहीं है, देशवासी भैया यहां भी जातिवाचक हो गए। उसके बाद क्या कह रहा है? कह रहा है लौह पुरुष के दृढ़ संकल्प ने, लौह पुरुष कौन? सरदार वल्लभ भाई पटेल। क्या कह रहा है? कह रहा है सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात कर रहा है, वल्लभ भाई पटेल की बात कर रहा है, जिनको लौह पुरुष भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लौह पुरुष। अर्थात यहां पे कौन सी संज्ञा? बोले सर यहां पे इसने व्यक्तिवाचक संज्ञा का इस्तेमाल किया है। किसका? व्यक्तिवाचक संज्ञा का इस्तेमाल किया है। अब क्या कह रहा है जरा देखिएगा, कह रहा है देश में नटवर लाल। अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछता कि भैया नटवर लाल में कौन सी संज्ञा? नटवर लाल, नटवर लाल, तो आप क्या बताते? कहते सर व्यक्तिवाचक संज्ञा। कौन सी? व्यक्तिवाचक संज्ञा। ये कौन नटवर लाल है? बोले सर एक ही नटवर लाल हुआ है जिसने सुना था ताजमहल तक को बेच दिया था, मूवी भी बनी है नटवर लाल उस पर। तो क्या बोलेंगे यहां पे क्या कह रहा है? अब क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है देश को नटवर लालों ने तरह तरह से ठगा, मतलब अब एक नटवर लाल थोड़ी है, अब तो बहुत सारे नटवर लाल हो गए। इसका मतलब क्या हुआ? ये व्यक्तिवाचक से क्या बन गई? बोले सर ये व्यक्तिवाचक से बन गई जातिवाचक। आंसर कौन सा हो गया? बोले सर ए वाला। यहां पे नटवर लालों क्या आया है? जातिवाचक आया। जैसे आज भी देश में श्रवण कुमारों की कमी नहीं है, ठीक है ना। क्या बोलेंगे? कहेंगे सर आज भी रावण पैदा हो रहे हैं देश में, तो ये सब क्या हो जाएंगे? हाँ ये सब हो जाएंगे आपके व्यक्तिवाचक से जातिवाचक। कह रहा चंद्रमास के किसी पक्ष की बारहवीं तिथि को क्या कहा जाता है?
कोई बताएगा? थोड़ी सी स्पीड बढ़ा देना यार, मन करे तो लाइक वाला बटन दबा देना यार। देखो जी, चंद्रमास के किसी पक्ष की बारहवीं तारीख द्वादशी। द्वादशी का मतलब क्या होता है? दो प्लस दस, षोडश। क्या बोलेंगे? सोलह, सोलह प्लस दस अर्थात सोलहवीं। क्या बोलेंगे? सोलह प्लस दस, षोडश केवल सोलह को बोलते हैं, सोलहवीं को नहीं, सोलह, ठीक है ना। कह रहा है त्रयोदश मतलब तेरहवीं तारीख, क्या बोलेंगे इसको? त्रयोदशी बोला जाता है, त्रयोदशी। ये क्या हो गया? बोलेंगे सर इसको बोलते तेरह प्लस दस। एकादशी मतलब ग्यारह प्लस दस, ये कौन सी हो गई? ग्यारहवीं तिथि। समझ गया नहीं समझे? तो कौन सा हो जाएगा? बोलेंगे सर ऑप्शन नंबर ए वाला हो जाएगा द्वादशी, दो प्लस दस बारहवीं, द्वादशी। हाँ, षोडश संस्कृत का शब्द है, हिंदी में सोलह कहा जाता है। अगला कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा दुष्ट का पर्यायवाची नहीं है? कौन करके बताएगा कमेंट? दुष्ट बोले तो क्या? धूर्त, निकृष्ट, निकृष्ट, अधम, पापी, और क्या बोलेंगे? खर, खल, खल, सॉरी खल बोलते हैं। और क्या बोलते हैं? कहेंगे सर इसको पापी बोल दिया, अधम बोल दिया, नीच बोल दिया, ठीक है ना, अभद्र बोल दिया, अश्लील भी कहा जाता है, अभद्र, अश्लील भी कह सकते हो, दुर्जन भी कह सकते हो, ठीक है ना, दुष्ट भी कह सकते हो। ये सब किसके हो गए? बोले सर ये इसके हो गए। अब कौन सा नहीं है तो बोलेंगे सर खलक नहीं होता है। खलक का मतलब क्या होता है? बोले सर खलक का मतलब होता है संसार। क्या कहेंगे? खलक का मतलब संसार, खलक का मतलब होता है जगत, खलक का मतलब होता है दुनिया, खलक का मतलब होता है विश्व, विश्व, खलक का मतलब होता है भुवन, ध्यान रखिएगा भुवन भी इसी को कहा जाता है। ये सब किसके बोले सर? ये सब खलक के पर्यायवाची। आंसर कौन सा हो गया? तीसरा। बोलिए समझ आया क्या? हम्म, चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से शुद्ध लोकोक्ति बता दो क्या होगी। थोड़ा सा स्पीड बढ़ा दो भैया, समय हो गया है, दस मिनट बचे हैं अपने पास। हाँ केवल पंद्रह मिनट बचे हैं अपने पास, थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं। थूक चाटे प्यास नहीं बुझती, ओस चाटे प्यास नहीं बुझती, या फिर आँसू चाटे प्यास नहीं बुझती, या नमक चाटे प्यास नहीं बुझती। तो क्या बोलेंगे? ओस चाटे प्यास नहीं बुझती, बी वाला आंसर हो जाएगा। मतलब आवश्यकता से कम संसाधनों से काम नहीं चलता, ये कहना चाह रहा है। किससे? बोले सर आवश्यकता से कम किसी वस्तु का होना काम नहीं चलता, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दिए गए वाक्य का कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध है? कमेंट करके जरा बताएगा सभी लोग। इस सरकारी पुस्तकालय में कोई साप्ताहिक पत्रिका नहीं आती, आपको बताना है यहां पे गलती कहां पे। थोड़ा सा स्पीड बढ़ाइएगा तो हम लोग भी जल्दी करेंगे। कह रहा इस सरकारी पुस्तकालय में कोई साप्ताहिक पत्रिका नहीं आती, गलती मिली क्या? मिल गई सभी की। क्या बोलेंगे? हाँ थोड़ा सा वैसा रहेगा सट्टू बड़ैया जी। साप्ताहिक गलत लिखा हुआ है, साप्ताहिक कैसे लिखेंगे? कहेंगे सर साप्ताहिक ऐसे लिखा जाता है, याद रखिएगा इस तरह से। यहां पे क्या लिखा हुआ है? बोलेंगे सर ये वाला गलत लिखा हुआ है, इसलिए डी आंसर सही हो जाएगा। अगला कह रहा है स्थानवाचक अव्यय शब्द से वाक्य पूर्ण करें। अब देखो कभी भी अगर ऐसा क्वेश्चन आए, ध्यान से समझिएगा सभी लोग, ये क्रिया विशेषण का ही भेद होता है, ठीक है ना। क्रिया विशेषण का जिसमें रीतिवाचक, सॉरी आपका एक होता है स्थानवाचक क्रिया विशेषण, उसमें दिशा भी आता है, उसमें आपका स्थान भी आता है। कभी इस तरह से पूछे कि केवल स्थानवाचक अव्यय बताइए और वहां पे दिशावाचक भी दिया हो, यह क्या होगा? बोले सर ये होगा दिशावाचक। कौन सा होगा? बोले सर दिशावाचक होगा, ठीक है ना, जब आप पढ़ोगे। अच्छा उसके बाद क्या कह रहा है, ऊपर ये स्थानवाचक हो जाएगा, ये भी स्थानवाचक है वैसे, लेकिन सबसे सटीक कौन सा होगा? बोले सर डी वाला हो जाएगा, अव्यय की बात कर रहा है तो क्या कहेंगे? कहेंगे सर डी वाला अव्यय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। यहां क्या कहेंगे? कहेंगे सर रामू यहां नहीं है, तो यहां क्या हो जाएगा? बोले सर यहां आपका ऑप्शन नंबर डी वाला क्या हो जाएगा? स्थानवाचक हो जाएगा। क्लियर? एक बार कमेंट करके सभी लोग बताएगा, क्या सभी को समझ में आ रहा है? मन करे दिल करे तो शेयर कर देना, अगर मन दिल ना करे तो मत शेयर करना। राजस्थानी मीना जी, रूपेश कुमार जी, कृष्ण कुमार जी हमारे साथ में, और इनका क्या नाम है भाई साहब का? विकास बैच लाइव क्लास कब चलेगा? अभी तो रिकॉर्डिंग पढ़ लो पहले, फिर लाइव क्लास भी आपको मिलेगी, टेंशन मत लो। निम्न में से कौन सा विलोम, इसके बारे में आपको बताएंगे विशाल सर से, बीके सर से पूछेगा। विलोम युग्म असुमेलित है, कौन सा गलत है जरा बताएगा, कमेंट करेंगे सभी लोग जल्दी जल्दी। लव you to आपको, गुड आफ्टरनून जितेंद्र जी। क्या कह रहा है? चेतन का सुस्त होता है, चिरंतन का नश्वर, चैन का बेचैनी, चुस्त का लचर। देखो चुस्त का लचर भी होता है और चुस्त का सुस्त भी होता है, ठीक है ना, सुस्त भी होता है, ये सही है। चैन भैया चैन पड़ गई, बेचैनी है मतलब कल नहीं पड़ रहा है। चेतन का क्या होता है? बोले सर चेतन के दो विलोम होते हैं, कौन कौन से? बोले सर चेतन का एक होता है अचेतन, जिसके अंदर चेतना ना हो, और एक होता है आपका जड़। ये भी क्या है? बोले सर ये दोनों आपके किसके विलोम है? बोले सर दोनों चेतन के हैं। सुस्त का विलोम क्या होता है? बोले सर सुस्त का विलोम चुस्त होता है। आंसर बी वाला आपका सही हो गया, यही गलत है। चिरंतन मतलब जो सदैव से रहता हो, नश्वर मतलब जो कभी भी नष्ट हो जाए, ये भी सही। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से अपूर्ण भूतकाल बताइएगा कहां पे है। अपूर्ण भूतकाल कहां पे है बताना है आपको। अपूर्ण भूतकाल कैसे पहचानोगे? रहा था, रही थी, रहे थे, अपूर्ण भूतकाल। देखो है क्या कहीं पे, जल्दी जल्दी देखो है क्या कहीं पे, आया ना सबका। कई लोग गलत कर रहे हैं, कई लोग बी के साथ जा रहे हैं यार, कई लोग बी के साथ जा रहे हैं। बी कैसे हो जाएगा? लोग जानते हैं कि पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा परिक्रमा करती है। मैंने आपको बताया कि जहां पे ता है हो, जहां पे ती है हो, जहां पे ता ता हूं हो, जहां पे ती हूं हो, वहां क्या होता है बोले सर इनके स्थान पे आप कर दीजिएगा सामान्य वर्तमान। क्या करना है आपको? सामान्य वर्तमान करना है, ठीक है। कह रहा रही थी, रहा था, रहे थे, किसमें आएगा? अपूर्ण भूत में आ जाएगा। कह रहा राम उस रात को भूल चुका, अब चुका किसमें आ गया? बोले सर जहां पे केवल क्रिया समाप्त हो जाए, कोई सहायक क्रिया ना लगी हो, वहां कौन सा हो जाएगा? बोले सर सामान्य भूतकाल हो जाएगा, ठीक। कह रहा रूस ने यूक्रेन पर बम गिराया होगा, तो क्रिया के ठीक बाद, ये क्या है? गिराया क्रिया है, और क्रिया के ठीक बाद होगा, होगी, होंगे हो, क्या हो? होगा, होगी, होंगे हो, तो क्या बन जाएगा? बोले सर इसको यह रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे भी हो सकता है। ये क्या बन जाएगा? बोले सर यहां पे आपका संदिग्ध भूत बन जाएगा। कौन सा? संदिग्ध भूत। या फिर रहा होगा, रही होगे, रहे होंगे हो, तब भी क्या हो जाएगा? संदिग्ध रहा होगा नहीं, वो वर्तमान में बनेगा। क्रिया के ठीक बाद क्या हो? बोले सर क्रिया के ठीक बाद में होगा, होगी, होंगे लगा हो, भूत बन जाएगा। ता होगा, ती होगी, ते होंगे, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, अगर ये आता है तो ये आपका संदिग्ध वर्तमान में बन जाएगा, याद रखिएगा। क्लियर? ये दोनों शब्दों को अच्छे से याद रखना है। कह रहा दिए गए वाक्य का कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध है? अब किसमें भैया वर्तनी गलत है, जरा छापो आंसर सभी लोग, थोड़ा सा स्पीड में आंसर करिएगा, हमारे पास बचे हैं दस मिनट। चंद्रपाल सिंह जी स्वागत है आपका, बताएंगे सभी लोग। कह रहा भगवान शिव शंभु का नाम त्रिलोचन भी है, कौन सा गलती है, कहां पे गलती है, जल्दी से बताओ स्पीड में। बिल्कुल सही, क्या बोलेंगे? कहेंगे सर डी वाले में गलती है। त्रिलोचन ऐसे नहीं लिखा जाता सर, त्रिलोचन कैसे लिखा जाएगा? बोलेंगे सर त्रि बनेगा पहले, उसके बाद लोचन मतलब आंख बन जाएगा, तो त्रिलोचन ऐसे लिखेंगे। ये वाला क्या है? बोलेंगे सर गलत है, ऑप्शन नंबर डी वाला। अगला कह रहा है उचित कारक चिन्ह से वाक्य पूर्ण करें। रानी बाजार से सामान लाती है, यही तो होगा ना, क्या कहेंगे? रानी बाजार से सामान लाती है, उचित कारक चिन्ह यही आ गया, यहां पे एन लिख दिया भाई साहब ने, बी वाला आंसर सही हो गया। अगला कह रहा है वह नौकर नहीं आया, इस वाक्य में वह कौन सा विशेषण है, जरा बताइएगा। वह कौन सा विशेषण है बताइएगा, वह नौकर नहीं आया। शायद आपको याद हो मैंने कुछ बताया था कि भैया सर्वनाम दिया हुआ है, सर्वनाम के ठीक बाद संज्ञा दी हुई है, सर्वनाम दिया हुआ है, सर्वनाम के ठीक बाद सर्वनाम दिया हुआ है। क्या कहेंगे? कहेंगे सर इस सर्वनाम को क्या कहा जाएगा? फिर इस सर्वनाम को सार्वनामिक विशेषण या संकेतवाचक विशेषण कहा जाएगा। अब कैसे कहा जाएगा, जरा आओ एग्जाम्पल में समझते हैं। वह क्या है? सर्वनाम। नौकर क्या है? संज्ञा। सर्वनाम के ठीक बाद क्या है? संज्ञा। ये सर्वनाम क्या होगा? सार्वनामिक विशेषण। चख का पर्यायवाची क्या होता है, कौन बताएगा? चख का पर्यायवाची, चख मतलब चखना नहीं, चख का मतलब क्या हो गया? बोले सर जो चक्षु से बना है, चक्षु से बना है चख, जिसको अक्ष के नाम से भी जाना जाता है। अक्ष से क्या बना है? बोले सर अक्ष से बना है आंख, जिसको लोचन भी कहा जाता है, जिसको विलोचन भी कहा जाता है, जिसको नयन के नाम से भी जाना जाता है, जिसको द्रग के नाम से भी जाना जाता है, द्रग के नाम से, जिसको नेत्र के नाम से भी जाना जाता है। ये सब किसके बोले सर? नयन के पर्यायवाची। सी वाला आंसर सही हो गया। शक्र किसको बोलते हैं? बोले सर शक्र इंद्र को बोलते हैं, जिनको विडोजा कहा जाता है, याद रखिएगा। जिनको क्या बोलते हैं? जिनको विडोजा कहा जाता है, जिनको वज्री के नाम से जाना जाता है, जिनको वज्रधर के नाम से भी जाना जाता है, जिनको सहस्राक्ष भी कहा जाता है। क्या बोलेंगे? सहस्राक्ष, ठीक है ना, सहस्रांश। और क्या बोलते हैं? कहेंगे सर इनको सचीपति के नाम से जाना जाता है, सचीपति, सचीपति। और क्या बोलते हैं? विडोजा हो गया, विडोजा, वज्री हो गया, वज्रधर हो गया, सहस्रांश हो गया, इंद्र हो गया, इनको हरि भी कहा जाता है। ये सब इंद्र के पर्यायवाची। असुर का राक्षस बोला जाता है, राक्षस, दानव भी कहा जाता है, निशाचर भी कहा जाता है, निशाचर, दैत्य भी कहा जाता है, दैत्य, देवारी के नाम से भी जाना जाता है, देवारी के नाम से। ये सब किसके बोले सर? ये राक्षस के पर्यायवाची। सी वाला आंसर क्या हो जाएगा? कहेंगे सर एकदम सही हो जाएगा। अगला कह रहा है ध्यान वा या विचार करने वाला, जो ध्यान करता है या विचार करता है उसे क्या कहा जाता है? ध्यानमग्न, वैचारिक, ध्याता या योगी। तो योग करने वाला योगी, विचार करने वाला वैचारिक। ध्यान में जो मग्न है उसे ध्यानमग्न बोलेंगे। ध्यान या विचार करने वाले को ध्याता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बोले सर ध्याता कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी को याद रखिएगा। क्लियर? अगला क्वेश्चन कह रहा है, ये आ गए आपके आ, क्या बोलते हैं, समय कितना है? अच्छा हमारे पास चार मिनट बचा हुआ है। ये आपके क्वेश्चन आ गए हैं किसके? बोले सर ये है आपके गद्यांश वाले। आपको दिख नहीं रहा होगा गद्यांश में, आंसर बताता हूं, आप लोग पीडीएफ में बाद में इसको एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है ना। मैं आंसर बता देता हूं। नैसू नाटक के लेखक हैं, क्या बोलेंगे? गिरधर दास। नैसू नाटक के लेखक कौन है? इसी में से आपको मिल जाएगा, आसानी से आप ढूंढ सकते हो। कहेंगे सर गिरिधर दास है, ठीक है ना। आपको दिख नहीं रहा होगा, बड़ा करूंगा तो मैं ये फैल जाएगा, और कहीं भी देखोगे गिरिधर दास लिखा हुआ मिलेगा। ओके, ये सब नाम लिखे हैं ना, ये देखो गिरधर दास ये लिखा हुआ है, आपको मिल जाएगा जब बाद में देखिएगा। नहसू नाटक के नाटक, ये देखो नहसू नाटक उनके पिता गोपाल चंद्र गिरधर दास द्वारा सन उन्नीस सौ, अठारह सौ उनसठ में लिखा गया था। ऐसे देख लीजिएगा बाद में। अगला क्या कह रहा है, कह रहा है नए नाटकों का मुख्य स्वर नहीं है। अब नए नाटकों का मुख्य स्वर कौन सा नहीं है? बोलेंगे सर नारी सौंदर्य, देश प्रेम और समाज का चिंता का उल्लेख। तो ये भी आपको इसी में मिल जाएगा, छांटने वाला क्वेश्चन है, दिख नहीं रहा होगा इसलिए मैं बता देता हूं। कह रहा है कि नाटक विधा के संदर्भ में असत्य क्या है? नाटक में रचना वर्णात्मक, चित्रात्मक एवं संगीतात्मक भाषा के जरिए विषय वस्तु को प्रकट करता है। इसको भी देख लीजिएगा, तरीका मैं बता दूंगा इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, तो दो मिनट के लिए वो तरीका जरूर देख लीजिएगा सभी लोग, ठीक है ना। उसके बाद क्या बोलेंगे, कहेंगे सर उसके बाद कह रहा है नाटक विधा के संदर्भ में असत्य कौन सा है? बोलेंगे सर फिर वही आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी वाला, देख लीजिएगा सभी लोग। नाटक में रचनाकार वर्णनात्मक, चित्रात्मक एवं संगीतात्मक भाषा में। उसके बाद कह रहा है निम्न में से प्रदेश और उनकी नाट्य परंपराओं का कौन सा युग्म सुमेलित है? यहां क्या कहेंगे, दक्षिण यक्षगान, गुजरात भवाई, उत्तर या सुमेलित असुमेलित है, मतलब गलत है। राजस्थान का अंकिया लिखा हुआ है, कहीं पे लिखा होगा आपको मिल जाएगा राजस्थान का अंकिया, जब पढ़ेंगे आप इसमें मिलेगा। राजस्थान में ये देखो, राजस्थान में ख्याल होता है, अंकिया नहीं होता है। राजस्थान में कौन सा होता है? बोलेंगे सर ख्याल होता है, आप पढ़ोगे बाद में देख लीजिएगा। ओके हाँ जी, चलिए यहां क्या बोलेंगे, दो सौ उनचास रुपए का vinay batch है, जिनको भी परचेस करना है कर सकते हैं। ये आपकी हिंदी की क्लास तीन बजे, रीजनिंग की क्लास चार बजे, जीके जीएस आपके वर्मा सर पढ़ाते हैं पांच बजे, और उसके बाद मैथ्स होती है आपके रवि शुक्ला सर के साथ में छह बजे। MD classes official app download करिएगा, नए हैं तो रजिस्टर करिएगा और यहां पे जाकर के पेड कोर्स में आप आराम से कोर्स ले सकते हैं। क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा, सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। काल नेम जो हनुमान जी से लड़ा था उसी का नाम था काल नेम जिम रावण राहु, नहीं सुना है आपने? रावण ने भेजा था। चलिए thank you so much, bye bye, tata, take care सभी को, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए सभी को धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद। क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। गद्यांश पढ़ लीजिएगा एक बार, ये सारे गद्यांश छपने वाले हैं, सीआरपीएफ में पूछे गए हैं, इनको छोड़िएगा नहीं किसी भी हालत में। बाय बाय सब।